सभी को नमस्कार है, सभी को अभिनंदन है। कैसे हैं सभी लोग? उम्मीद करते हैं सभी लोग अच्छे हैं और जीवन का आनंद ले रहे हैं। जैसा मैंने आपसे वादा किया था, मैं भारत के इतिहास में, यूट्यूब के वीडियोस के इतिहास में सबसे बड़ी सीरीज शुरू करने जा रहा हूं। तो उस सीरीज का ये दूसरा वीडियो है। पहला वीडियो मैंने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो दिया था। तो अभी तक अभी तक भी अगर आपने Investing Daddy चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकॉन प्रेस नहीं किया है, तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अगर आपको सीरियसली स्टॉक मार्केट सीखना है, सीरियसली अगर आप स्टॉक मार्केट के ट्रेडर बनना चाहते हैं, चाहे इंट्राडे चाहे पोजिशनल, अगर आप बनना चाहते हैं option chain के एक्सपर्ट, अगर आप करना चाहते हैं डेटा का एनालिसिस और नहीं खर्च करने चाहते हैं ढेर सारे पैसे, हाँ लेकिन आपके पास समय बहुत सारा है सीखने के लिए, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना आपकी मजबूरी है भाई साहब। अगर नहीं सब्सक्राइब करेंगे तो यहां वहां जहां तहां करते रह जाएंगे ढेर सारे खर्चे पैसे, तो इससे तो काम चलेगा नहीं। समय दीजिए, सीखने की शुरुआत करते हैं LTP calculator से। Option chain analysis के ढेर सारी थ्योरीज, ढेर सारे सिनेरियोज के बारे में हम लोग यहां पर बातें करने वाले हैं। तो आज मैं आपको ग्लिम्स दिखा रहा हूं किसका, LTP calculator का। LTP calculator ऐप को आप गूगल के प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, एंड्रॉयड वर्जन, और अगर आप आईओएस का वर्जन डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप आईओएस स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, ऐप स्टोर से, या फिर आप वेब पर भी L T P dot investing daddy dot com पर जाकर के उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए बात की शुरुआत करते हैं, क्या बातें करने वाले हैं। LTP calculator का ये एक होम स्क्रीन है। होम स्क्रीन पर बहुत सारी चीजें दिखाई देती हैं, बेसिक चीजें हैं, जाएंगे आपको खुद ब खुद बहुत सारी चीजें समझ आ जाएंगी। मैं सीधा फैक्ट पर आता हूं, मैं सीधा मुद्दे पर आता हूं कि भैया बाजार कैसे देखना है। डिफरेंट सिनेरियोज होते हैं, चार्ट ऑफ एक्यूरेसी की थ्योरीज होती हैं, सिक्स काइंड्स ऑफ रिवर्सल्स होते हैं, वो सब हम लोग धीरे धीरे सीखेंगे। तो पहली चीज जो आज हम लोग सीखने वाले हैं, वो हम लोग सीखने वाले हैं कि ये Imaginary line किस तरीके से काम करती है और किस तरीके से आपको बाजार को बताती है। Imaginary line बेसिकली होती क्या है, ध्यान से देखिए। यहां पर आपको एक ब्लू रेड कलर की लकीर दिखाई दे रही है। ये रेड कलर की लकीर आप ध्यान से देखें तो आपको ठीक दो स्ट्राइक प्राइसेस के बीच में दिखाई दे रही है। इसको गौर से देखिए कौन कौन सी स्ट्राइक प्राइसेस हैं। पहली ऊपर वाली स्ट्राइक प्राइस है 19,550 की, नीचे वाली स्ट्राइक प्राइस है 19,600 की। और Imaginary line, ये रेड कलर की जो लकीर है जिसको हम लोग Imaginary line कहते हैं, ये इन्हीं दोनों स्ट्राइक प्राइसेस के बीच में है। क्यों मैं बता रहा हूं इस Imaginary line के बारे में? Imaginary line मेरा एक, एक कॉन्सेप्ट है, मेरा ही दिया हुआ एक नाम है इमेजिनरी। इसका मतलब होता है इमेजिनेशन। पहले जब मैं ये रिसर्च शुरू किया था, आज के लगभग 15 इयर्स पहले से मैं ये सारी बातें देख रहा हूं, समझने की कोशिश कर रहा हूं, जानने की कोशिश कर रहा हूं, और इसी कारण मैंने इंडिया का नंबर वन option chain का एनालिसिस का टूल बना डाला, थ्योरीज बना डाली। तो जब मैं देखता था तो मैं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के थ्री मिनट्स डिलेड डेटा पर देखता था, यानी कि वो डेटा जो तीन मिनट डिले आता था, तीन मिनट डिले आता था। लेकिन अभी यहां पर मैं जब मैंने अपना खुद का टूल बनाया, जो टूल मैं खुद के लिए इस्तेमाल करने के लिए बनाया, यहां पर हमने डील की नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से, टाई अप किया नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से, और हम उनसे ऑथराइज्ड ऑथेंटिक डेटा लेकर के आए। ऑथेंटिक डेटा मतलब मिलने को तो आपको कई सारे टूल्स मिल जाएंगे, हो सकता है कोई ऐसा टूल हो जो आपको फ्री में भी डेटा दिखाए, लेकिन उसकी ऑथेंटिसिटी क्या है कि वो डेटा एक्चुअल में सही है या गलत है, नंबर्स एक्चुअली में टाइम से दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है, और सीरियसली वो नंबर्स ही मार्केट में है या ऑटो जनरेटेड, आजकल एआई का जमाना है भैया, एआई जनरेटेड नंबर्स हैं, तो ट्रैप होंगे आप, फंस जाएंगे आप। इसलिए हमेशा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से ऑथेंटिक डेटा ही आप यूज करें। तो ये Imaginary line, तो जब तब मैं जब यूज करता था तो मैं इस लाइन को इमेजिन कर रहा था, इमेजिनेशन करता था कि यहां एक लाइन होगी, माना कि सपोज that, जो बचपन में हम पढ़ते थे ना मैथमेटिक्स में, तो माना कि यहां एक लाइन होगी, तो जो इमेजिन करता था तो मैंने उसका नाम ही Imaginary line रख दिया कि मेरा ये Imaginary line है, यहां मैं इमेजिन कर रहा हूं। तो जब मैंने अपना टूल बनाया तो टूल में मैंने Imaginary line को दिखा दिया, ये दिखने लगी रेड कलर के, लेकिन नाम जो बचपन से पड़ा उसका चिंटू, तो चिंटू ही रह गया, तो इसका नाम पड़ा Imaginary line, तो Imaginary line ही रह गया। क्यों आती है, क्यों ये Imaginary line इन्हीं दोनों स्ट्राइक प्राइसेस के बीच में है? ये Imaginary line 550 और 600 के बीच में है। सवाल ये कि क्यों है इन्हीं दोनों स्ट्राइक प्राइसेस के बीच में? क्योंकि बाजार का भाव आप यहां पर देखें तो कितना चल रहा है, मार्केट प्राइस चल रहा है 19,553। 553 को आप ध्यान से देखेंगे तो ये 553 इन्हीं दोनों स्ट्राइक प्राइसेस के बीच में है, इसलिए हमको ये Imaginary line इन्हीं दोनों स्ट्राइक प्राइसेस के बीच में दिखाई दे रही है, यानी कि ये बाजार का चलता फिरता भाव है। सवाल ये कि क्या ये Imaginary line दिन भर एक ही जगह पर स्टेबल रहेगी या अपनी जगह बदल सकती है? ये सवाल है। इस सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है, और कमेंट बॉक्स में अगर आप जवाब देंगे तो दूसरा एपिसोड आपको देखने के लिए मिलेगा। और अगर अपनी जगह बदल सकती है तो क्यों, और दिन भर स्टेबल रहेगी तो क्यों? तो आगे की बातें हम लोग सीखेंगे सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में, एपिसोड 2 में, और Imaginary line का क्या काम है यह भी हम लोग देखेंगे एपिसोड 2 में। तब तक के लिए Investing Daddy चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए, और हां, ये आप मेरे से वादा करिए कि आप इस वीडियो को कम से कम 2000 जगह शेयर करेंगे, आपके फ्रेंड्स, फैमिली, जितने जानने वाले हैं सभी को शेयर कर दीजिए कि भैया स्टॉक मार्केट अगर सीखना है ना तो कहीं भी पे करने की जरूरत नहीं है। आपके लिए Investing Daddy चैनल जो आपको सिखाएगा एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट, सब कुछ सब कुछ सब कुछ, बिना चार्ट देखे, बिना इंडिकेटर देखे, बिना कैंडल स्टिक के लफड़े में पड़े हम बाजार को इवेल्युएट कर सकते हैं, हम बाजार को कैलकुलेट करते हैं, कर सकते हैं एकदम एक्सपर्टाइज की तरह। लेकिन उसके लिए आपको देना पड़ेगा ढेर सारा वक्त। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन प्रेस करिए, और अगर आपको option chain analysis का हमारा संडे वेबिनार देखना है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिंक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वो वेबिनार आप ज्वाइन कर सकते हैं। LTP calculator ऐप डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। यूट्यूब का चैनल तो सब्सक्राइब आपने कर ही रखा है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो करिए at the rate daddy investing. ऐसे ही सीखते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जीवन का आनंद लेते रहिए।